हेलो फ्रेंज आज हम एक नए टॉपिक पर पात करने हैं अपनी ब्रिक फास्ट को कैसे अच्छा बनाएं कैसे स्ट्रॉंग देने वाला स्ट्रेंग देने वाला बनाएं जो एंटि ऑक्सिडेंट से भर पूरो आपको मोटा भी नहीं करें पतला भी रखें सारे वैटामिस मि एंटि ऑक्सिडेंट मिले तो वह द्रेंक है एक बहुत अच्छी से स्मुदी इसके लिए आपके घर में उपलबदा सब चीजे एक छोटी चमज चीया सीड्स एक छोटी चमज फ्लेक्स सीड्स एक छोटी चमज खस-खस एक छोटी चमज सैसमी सीड्स यानि तिल के बीच एक छोटी चमज सौफ एक छोटी चमज इलाइची पाउडर एक छोटी चमज गुलाब की पत्तियां दो काजू दो पिष्टा चार बाताम दो अक्रोड एक छोटी चमज खर्बूजे के बीच एक छोटी चमज कद्दू के बीच एक छोटी चमज तर्बूज के बीच एक लाग करें भी को सुबहंगी मीर्ची extend protecting the sun flower seeds इन चार पाणी में यह जैसे कि अंगूर हो सकता है ची कू ओक केला हो सकता है स्ट्रोबेरी हो सकती है एपल हो सकती है कोई भी एक फ्रूट एक मुठी भर हो चर्ण कर दें इसमें आधा कप दूद डालना चाहें तो डालें और अगर आप वेगन डाइट पे हैं तो केवल पानी डाल कर इसे चलाएं चर्ण करें आपकी बहुत अच्छी से स्वास्ते बर ले में ले जिनको पतला होना है वो भी जिनको मोठा होना हो भी सब कोई पी सकते हैं लेकिन ध्यान रखें इसके बाद सूना नहीं है सुएंगे तो मोटा पभढ़ेगा degradation नहीं होगा इसके बाद58 करें या वॉक करें और स्वस्त रहें अपनी इम्दिति बढ़ा है इस कोर बने वीवे का नंदी कहते थे पहले अपने आपको शशक्त करो मजबूत बनो तब हम दूसरों को मजबूत करेंगे थेंक यू